हेलो स्टूडेंट्स, शुरू करते हैं एक नए वीडियो को। सो, आज हम देखेंगे 10th Maths CBSE board का फिफ्थ चैप्टर Arithmetic Progression. तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो आज का जो वीडियो है वो fifth chapter Arithmetic Progression. So example, तो यहाँ पे हमें एक लैडर का एग्जाम्पल दिया है जो रियल टाइम एग्जाम्पल है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे रीना है, उन्होंने एक जॉब को अप्लाई किया है और उनका सिलेक्शन भी हुआ है। तो उनका सैलरी स्टार्टिंग में है 8000 और उनका एनुअल इंक्रीमेंट होगा 500 रुपीज। तो उनका सैलरी कैसे होगा? फर्स्ट ईयर में होगा 8000, सेकेंड ईयर में 8500, थर्ड ईयर में 9000 और ऐसे इंक्रीमेंट होगा। तो इसको कहते हैं Arithmetic Progression. तो ये होगा इंक्रीमेंट। वैसे ही डिक्रीमेंट हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे सेकेंड एग्जाम्पल में उन्होंने बताया है, क्या बताया है कि लैडर है और लैडर का एग्जाम्पल देखिए उन्होंने बताया है कि length of the rungs of the ladder decreases uniformly by 2 centimeter from the bottom to top। कि हम ऊपर चढ़ते हैं तो, अ, उसकी लेंथ कम हो जाती है दो दो सेंटीमीटर से। तो उसकी टोटल लेंथ है 45 सेंटीमीटर। तो उसका सीक्वेंस में क्या होगा, स्टार्टिंग में हम चढ़ते हैं तो 45 सेंटीमीटर, सो 2 सेंटीमीटर आगे जाते हैं तो बचता है 43, 41, 49, 39, ऐसे दो दो सेंटीमीटर से कम हो जाता है। और लास्ट में क्या बचेगा, ऐसे 1। ओके, तो ये हो गए basic examples of Arithmetic Progression.
अभी then next यहाँ पे और एक एग्जांपल है जहाँ पे जो number of unit of square वो बढ़ रहे हैं। फॉर एग्जांपल वो स्क्वायर्स में बढ़ रहे हैं, 1 स्क्वायर, 2 स्क्वायर, 3 स्क्वायर ऐसे। यहाँ पे उन्होंने डायग्राम भी ड्रॉ की है। तो नेक्स्ट क्या होगा? नेक्स्ट होगा 4 का स्क्वायर, 1 2 3 4 1 2 3 4, ऐसे 16 होंगे 4 स्क्वायर। समझ में आ रहा है? तो ऐसे Arithmetic Progression होगा। सो, बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए हैं कि जो सीक्वेंस में बढ़ता है या इंक्रीमेंट होता है या डिक्रीमेंट होता है। तो इसके लिए एक फॉर्मूला मिल जाएगा हमें। <clears throat> फॉर एग्जाम्पल जो Arithmetic Progression का सीक्वेंस है तो उसका हम डिफरेंस निकाल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हो गया 1 3 5 7 9, तो नेक्स्ट टर्म निकालना है तो हम निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे? यहाँ पे दूध दिया है उन्होंने, पहले हमें डिफरेंस निकालना होगा A two minus A one. तो यहाँ पे ए वन ये है और ए टू दूसरा नंबर है। So A two minus A one क्या होगा? 3 माइनस 1 मतलब 2। तो हमें यहाँ पे डिफरेंस डी कितना मिला? 2 मिला। सो पहला नंबर नहीं दिया है तो हम ये ए थ्री है तो ऐसे भी निकाल सकते हैं, A three minus A two. So five minus three कितना होगा? सो डिफरेंस कॉमन ही आएगा 2। ओके, तो ऐसे हम डिफरेंस निकाल के नेक्स्ट टर्म ऐड कर सकते हैं। अभी नेक्स्ट टर्म क्या आएगा? 9 plus 2 11, right, next 13, next 15। तो ऐसे हम वो सीरीज भी कंप्लीट कर सकते हैं। वैसे ही डिक्रीमेंट का कर सकते हैं। तो सीरीज क्या होगी हमारी, उन्होंने नीचे दिया है general form of Arithmetic Progression, A, A plus D, A plus two D, A plus three D, दिख रहा है? पहला नंबर होगा ए, देन उसमें डिफरेंस एक बार ऐड हो जाएगा, थर्ड में दो बार, फोर्थ में तीन बार। ओके, तो इसे कहते हैं फाइनाइट अरिथमेटिक। और कुछ जो सीरीज होती है वो एंड ही नहीं होती, उसको कहते हैं हम इनफाइनाइट अरिथमेटिक सीरीज।
सो ये वाली सीरीज यहाँ पे डॉट डॉट हमें पता नहीं है कहाँ एंड होगा, 18 में होगा या 21 में होगा या 24 या कब तक वो 3 ऐड होते हैं वो पता नहीं चल जाएगा हमें, या निगेटिव में ये माइनस थ्री में एंड होगा या माइनस सिक्स में या माइनस नाइन या माइनस ट्वेल्व, पता नहीं है, ये इनफाइनाइट है। तो इसको कहते हैं इनफाइनाइट Arithmetic Progression. ओके, अब हमें ए की और डिफरेंस की वैल्यू पता चल जाएगी तो हम वो सीरीज निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे? तो सीरीज में पहला नंबर होता है A minus seven as it is, दूसरा नंबर क्या आएगा माइनस सेवन माइनस टू, तो कितना होगा एडिशन? तो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, माइनस माइनस आ गया तो, तो इनका एडिशन करेंगे और जो माइनस साइन है वो दे देंगे, तो ये हो गया minus nine, then minus eleven minus thirteen, ये कंटिन्यू होगा। Then ए है 1 और डी है 0.1, तो पहले आएगा 1, 1.1, 1.2, 1.3, समझ रहा है? Then A is equal to 0, then D, D है वन एंड हाफ, तो पहले आएगा 0, then one and half, then one and half plus one and half 3, one point five plus one point five, then 3 plus one point five four point five, then 6, then seven and half, then 9। So ऐसे सीरीज होगा। समझ में आ रहा है? नेक्स्ट ए की वैल्यू है 2, इसकी वैल्यू है 0, मतलब ये कांस्टेंट Arithmetic Progression आया 2 2 2, क्योंकि हमें कुछ ऐड करना नहीं है। Got it? सो बहुत सारे एग्जांपल्स दिए हैं, तो चले शुरू करेंगे हम एक्सरसाइज अब प्रैक्टिस 5.1 एक्सरसाइज। तो इसमें हम पहला क्वेश्चन पहले सॉल्व करते हैं। क्या है? Write first 4 terms of Arithmetic Progression. यहाँ पे सीरीज के पहले 4 नंबर बताने हैं, उन्होंने ए दिया है और डी दिया है। तो सीरीज का पहला नंबर जो ए होता है वही होता है 10। Then दूसरा नंबर होता है ए प्लस डी, तो 10 plus 10 20। Then A plus two D, 10 plus two into ten मतलब 30, एंड लास्ट होगा 40।
इजी आ रहा है समझ में। Next A is minus two and D is zero, तो ये कांस्टेंट सीरीज हो गई ऐसे, क्योंकि ऐड तो कुछ करना नहीं है। Minus two minus two minus two minus two, चार ही टर्म निकालने हैं, तो ये हो गए। Next four and difference is minus three, तो पहले आएगा हमारा A four, then four minus three क्या आएगा वन, then one minus three आएगा minus two, minus two minus three क्या आएगा minus five. Got it. Next fourth वाला क्या है, A minus one D point five, तो ये आएगा पहले माइनस वन, then इसमें ऐड हो जाएगा पॉइंट फाइव, मतलब क्या आएगा minus one and half, then zero, then plus one half. तो आप बोलेंगे कैसे, तो यहाँ पे माइनस वन है, उसमें पॉइंट फाइव ऐड कर दिया तो वो जाएगा राइट साइड में, माइनस वन और जीरो के बीच में वहाँ आएगा जीरो पॉइंट फाइव, तो उसको बोलते हैं माइनस वन हाफ। और पॉइंट फाइव ऐड कर देंगे तो वो गया जीरो, सो ऐसे वैल्यू आएगी। Then fifth, तो यहाँ पे पहला नंबर तो ए आएगा minus one point twenty five, दूसरा नंबर उसमें minus zero point twenty five add करना है तो क्या आएगा minus zero point minus one point five, then minus one point seventy five, then two point zero, minus two point zero. समझ में आ रहा है? तो ये और राइट के लेफ्ट साइड में जाएगा माइनस में। ओके, सो ये हो गया सेकंड क्वेश्चन, वेरी इजी था। थर्ड वाला, तो यहाँ पे उल्टा दिया है उन्होंने, सीरीज दिया है और हमें पूछा है कि फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस यानी डी क्या होगा, ए और डी पूछा है। तो ये होता है पहला नंबर, तो हर एक में यहाँ पे थ्री, यहाँ पे माइनस फाइव, यहाँ पे वन डिवाइडेड बाई थ्री और यहाँ पे जीरो पॉइंट सिक्स हो गया। अभी डी निकालना है तो डी कैसे निकालेंगे, second term minus first term, तो यहाँ पे डी है माइनस टू, यहाँ पे डी है minus one minus minus five, यानी minus one plus five is equal to plus four. समझ में आ रहा है?
यहाँ पे डी हो गया five by three minus one by three. तो डिनोमिनेटर सेम है तो कॉमन निकलेंगे, फाइव माइनस वन, तो यहाँ पे आ गया आंसर फोर बाय थ्री। आ रहा है समझ में? नेक्स्ट यहाँ पे one point seven minus zero point six, तो यहाँ पे आ गया आंसर वन पॉइंट वन। यस, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हम हमारा जो पहला लेक्चर है वो स्टॉप करते हैं। आशा है आपको Arithmetic Progression समझ में आया होगा। कुछ भी डाउट है तो आप व्हाट्सएप ग्रुप में या वीडियो के नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। ये वीडियो आप आपके फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हैं। आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.